मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट को हम हॉरिजॉन्टल से कोई एंगल थीटा बनाते हुए एयर में प्रोजेक्ट करते हैं। यहाँ पर हमने कोई फुटबॉल ली है जिसे कोई फुटबॉल प्लेयर किक मारता है और इसको एयर में थ्रो करता है, तब ऐसी कंडीशन में ये एक स्पेसिफिक पाथ ट्रेस करती है उस कर्व को, जिसे हम पैराबोला कहते हैं। पैराबोला का मतलब है, पैरा का अर्थ फेंकना होता है और बोला का अर्थ बॉल से है, मतलब गेंद को फेंकने से बना पाथ पैराबोला है। अब इस पाथ के लिए हम कुछ पैरामीटर्स निकालना चाहते हैं, जैसे इस पाथ की रेंज क्या होगी और मैक्सिमम हाइट कितनी ये अटेंड करेगी फुटबॉल, तो ये सारे पैरामीटर्स हम निकालेंगे। यहाँ पर हॉरिजॉन्टल से बनाया गया ये एंगल थीटा है और इसको जिस इनिशियल वेलोसिटी से हमने फेंका था उसको हम u कह रहे हैं। इस u velocity के दो डायरेक्शन में कंपोनेंट होंगे, एक तो x direction में कंपोनेंट होगा जिसे u cosine theta कहेंगे और इसका y direction में जो कंपोनेंट होगा उसे हम u sin of theta कहेंगे। अब ये जैसे जैसे ये जो बॉल है ये मूव करती है अपवर्ड डायरेक्शन में, तो इस पर लगातार नीचे की दिशा में एक एक्सेलरेशन काम करता है जिसे हम ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन कहते हैं। अगर हम अप अपवर्ड डायरेक्शन को पॉजिटिव डायरेक्शन ले रहे हैं तो डाउनवर्ड डायरेक्शन नेगेटिव लेंगे, इसलिए इसका हम माइनस जी जे कैप अगर कम्प्लीटली वेक्टर फॉर्म में लिखे तो जे कैप हमें नेगेटिव जे कैप हमें बता रहा है कि हम नेगेटिव वाई डायरेक्शन में एक्सेलरेशन काम कर रहा है यहाँ पे। और u cosine theta i cap इसकी पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में वेलोसिटी है और u sine theta j cap इसकी पॉजिटिव वाई डायरेक्शन में वेलोसिटी है। अब ये ऑब्जेक्ट जैसे जैसे अपवर्ड मूवमेंट करता है वैसे वैसे इसका जो u sine theta component है इसका मैग्नीट्यूड कम होते जाता है, क्योंकि लगातार ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन इस बॉल को नीचे की डायरेक्शन में खींचता रहता है। तो पहले u sine theta की कुछ वैल्यू होती है, लेकिन जब ये थोड़ा सा ऊपर जाता है तो u sine theta की वैल्यू कम हो जाती है और थोड़ा और ऊपर आने पे u sine theta की वैल्यू और कम हो जाती है, और जब ये इसकी मैक्सिमम हाइट पर होता है तब u sine theta की वैल्यू एग्जैक्टली ज़ीरो हो जाती है। मतलब कि इसका y component of velocity लगातार कम होता है और मैक्सिमम हाइट पर बिल्कुल ज़ीरो हो जाता है। और फिर मैक्सिमम हाइट से आगे ये अपनी डायरेक्शन चेंज कर लेता है और अब y direction में वेलोसिटी अब नेगेटिव y direction में वेलोसिटी में बदल जाती है, लेकिन मैग्नीट्यूड में ये वेलोसिटी उतनी ही रहती है सेम हाइट्स पर। मतलब यहाँ पर जितनी वेलोसिटी थी उतनी ही वेलोसिटी मैग्नीट्यूड में है यहाँ पर, लेकिन बस उसका डायरेक्शन नेगेटिव हो चुकी है। और जब ये जस्ट गिरने से पहले इसकी जो वेलोसिटी है ये उतनी ही हो जाती है जितनी इसको थ्रो करते वक्त थी।
मतलब कि हम कह सकते हैं minus u sine theta j cap. बस डायरेक्शन में ये अपोजिट हो चुकी है। यहाँ पर हम इसमें एक तो इसकी मैक्सिमम हाइट निकालना चाहते हैं कि ये कितनी हाइट तक पहुँचती है मैक्सिमम, और दूसरा हम निकालना चाहते हैं इसकी रेंज, हॉरिजॉन्टल रेंज। अब हम इस ऑब्जेक्ट के लिए टाइम ऑफ फ्लाइट कैलकुलेट करते हैं। टाइम ऑफ फ्लाइट से हमारा मतलब है कि ये जो ऑब्जेक्ट है ये कितनी देर तक एयर में रहता है। तो पहले ये ऑब्जेक्ट अपनी मैक्सिमम हाइट पर पहुंचता है, उसके बाद ये नीचे उतरता हुआ फ्लोर पर आ जाता है। तो टाइम ऑफ फ्लाइट जो है इसको मैक्सिमम हाइट पर पहुंचने में जो टाइम लगता है उसका डबल होगा, क्योंकि उतना ही टाइम जितना टाइम इसको ऊपर चढ़ने में लगता है उतना टाइम इसको नीचे आने में भी लगता है। तो जब ये नीचे से ऊपर तक मैक्सिमम हाइट तक पहुंचता है तब इसकी वाई वेलोसिटी में कितना चेंज आता है। इनिशियली वाई डायरेक्शन में जो वेलोसिटी थी वो you sine theta थी इनिशियली, और फाइनली वाई डायरेक्शन में, फाइनली से हमारा मतलब है जब ये मैक्सिमम हाइट पर है, फाइनली वेलोसिटी ज़ीरो हो जाती है वाई डायरेक्शन में। तो हम देख रहे हैं कि वेलोसिटी you sine theta से ज़ीरो हो जाती है, और you sine theta से ज़ीरो होने में वेलोसिटी को कितना टाइम लगा ये हम किस तरह से कैलकुलेट करेंगे। ये हम जानते हैं कि ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन नेगेटिव जी है, मतलब इसकी वेलोसिटी हर एक सेकेंड में जी की अमाउंट के इक्वल कम होती जा रही है। तो u sine theta minus zero ये टोटल चेंज इन वेलोसिटी है। चेंज इन वेलोसिटी में जब हम एक्सेलरेशन से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आएगा टाइम कि भाई you sine theta से वेलोसिटी को ज़ीरो होने में कितना टाइम लगा। सो, अगर हम हमें टाइम ऑफ फ्लाइट निकालना है तो हमें इस मैक्सिमम हाइट तक पहुंचने में लगे टाइम का डबल करना होगा। सो, हम इस अमाउंट का डबल कर देंगे तो हमें मिलेगा two u sine theta divided by g. So ये टाइम ऑफ फ्लाइट है। दूसरा, हम मैक्सिमम हाइट की वैल्यू भी कैलकुलेट कर सकते हैं। उसके लिए मैक्सिमम हाइट के लिए एक्सप्रेशन निकालने के लिए जो हम इनिशियल वेलोसिटी काम में लेंगे वाई डायरेक्शन में, वो होगी you sine theta, ये इनिशियल वेलोसिटी है, और फाइनल वेलोसिटी वाई डायरेक्शन में हो जाती है ज़ीरो। और इस दौरान जो ये टोटल वाई डायरेक्शन में डिस्टेंस चलता है या डिस्प्लेसमेंट चलता है वो है एच के इक्वल। सो इसको एच डिस्प्लेसमेंट ट्रैवल करना है और उसके लिए इनिशियल इसकी वेलोसिटी you sine theta है और फाइनल वेलोसिटी ज़ीरो है और डिस्प्लेसमेंट एच है। इसके अलावा ये पूरी डिस्टेंस ट्रैवल करने में जिसको टाइम लगता है वो भी हमारे पास है। हम थर्ड इक्वेशन ऑफ kinematics का यूज़ करके इस एच की वैल्यू निकाल सकते हैं। थर्ड इक्वेशन है v square equal to u square plus two a s. S का मतलब डिस्प्लेसमेंट है, फाइनल वेलोसिटी ज़ीरो है और इनिशियल वेलोसिटी यहाँ पर you sine theta है।
स्क्वायर प्लस टू और एक्सीलरेशन की जगह हम माइनस जी लिखेंगे और एस की वैल्यू हमने यहाँ पर एच ली है। तो इसको सोल्व करने पे हमारे पास एच की वैल्यू आएगी u square sine square theta divided by two g. So ये मैक्सिमम हाइट का एक्सप्रेशन है। सिमिलर वे में हम इसकी रेंज का भी पता लगा सकते हैं। हॉरिजॉन्टल रेंज निकालने के लिए हमें वेलोसिटी के वाई कम एक्स कंपोनेंट को यूज़ करना होगा और एक्स कंपोनेंट में कोई चेंज नहीं आएगा क्योंकि एक्स डायरेक्शन में कोई एक्सीलरेशन नहीं है, सारा एक्सीलरेशन सिर्फ वाई डायरेक्शन में है। सो वेलोसिटी का x component u cos theta ही रहेगा और जब हमारे पास कांस्टेंट वेलोसिटी है और हमें ये भी पता है कि कितने टाइम तक ये ऑब्जेक्ट एयर में रहता है, जैसे हमने टाइम ऑफ फ्लाइट कहा था, हम इसे पहले कैलकुलेट कर चुके हैं जो कि आया था two u sine theta upon g. So ये ऑब्जेक्ट कितनी देर तक ट्रैवल करता है, two u sine theta upon g, इतने टाइम तक ये ट्रैवल करता है और इसके अलावा इस वेलोसिटी से ये ट्रैवल करता है, तो जो डिस्टेंस है वो होगी वेलोसिटी इंटू टाइम। सो और डिस्टेंस यहाँ पर रेंज के इक्वल होगी, therefore range is equal to velocity into time और वेलोसिटी है you cosine of theta और टी की जो वैल्यू है वो है two u sine theta divided by g. और फिर ट्रिग्नोमेट्री की आइडेंटिटी से हमें पता है कि two into sine theta and cosine theta equal होता है साइन ऑफ टू थीटा के, और u into u will give us u square divided by g. So horizontal range होगी u square sine two theta divided by g. तो इस तरह से हमने हॉरिजॉन्टल रेंज कैलकुलेट कर ली और मैक्सिमम हाइट जो ये अटेंड करेगा वो हमने कैलकुलेट की और टाइम ऑफ फ्लाइट हमने कैलकुलेट किया।